नमस्कार, हिंदी आचारे चैनल पर स्वागत है जी आपका आज हम मीरा भाई की पदावली पड़ेंगे तो चले शुरू करते हैं बच्चों, मीरा भाई जो हैं वे आज से लगबग 500 वर्ष पूर्व राजस्थान की एक रानी थी लेकिन उनका जो सारा ध्यान था वे हैं भगवान श्री क्रिष्न की भक्ति में था इसलिए हम मीरा भाई को संत कवित्री कह सकते हैं भक्तिकाल की तो चले उनकी काव्य रचनाएं पड़ते हैं हम मीरा कहती हैं कि हे नंदलाल, हे नंद के बेटे आप मेरे नैनों में आके बस जाओ मोहन मूरत सावरी सूरत नैना बने विसाल मीरा कहती हैं कि आपकी जो मूरत हैं वह मोहन है यानि कि हमें अपनी तरफ आकरशित करती है और सावरी सूरत आपका जो चहरा है वह सामला है सब जानते हैं श्री कृष्ण का रंग सामला था और नैना बने विशाल आंकी जो आंखे हैं वह बड़ी-बड़ी है मोर मुकुट आपने मोर का मुकुट पहना हुआ है धारन किया हुआ है और मकराकृत कुंडल आपने जो बालियां है गोल-गोल कुंडल है जो आपके वह सुधा कं मुर्टों पर सुधा का Rs सुधा यानि की अमरित और रस मुर्ली यानिकी बांसुरी जो है उस-मेंसे जो ध्वनी निकलती थी श्री हांसुरी बजाते जिसकी बहुत ही सुन्दर माला बनती है तो मीरा कहती है कि आपने अपने उर पर आपने अपनी गर्दन पर वैजयन्ती के फूलों की माला धारन की हुई है और चुद्र घंटी का कटी तट सोबित आपने चोटी घंटी जो है वह अपनी कटी पर यानि कि अपनी कमर पर मीरा प्रभु संतन सुखदाई मीरा जी कहती है कि हे प्रभु हे परमात्मा आप संतों के लिए तो सुखदाई हो यानि कि जो परमात्मा के भक्त हैं आप उनको सुखदेते हो और भक्त बचल गोपाल भक्त बचल यानि कि भक्त जो भगवान की भक्ति करते हैं वे भक्त और वचल यानि कि वातसल्य करने वाला भक्त वचल कहा जाता है न भगवान को भक्त वचल क्यों है भगवान क्योंकि वे भक्तों पर मा की तरह का प्यार करते हैं तो गोपाल भी कहा मीरा ने गोपाल भगवान श्री कृष्ण का नाम है क्योंकि वे बड़े प्यार से गायो को पा ले हो चलिए अब दूसरी काव्य रचना पड़ेंगे मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरों न कोई मेरा कहती है कि मेरे तो गिरिधर गोपाल है और कोई नहीं है दूसरा और कोई नहीं है बच्चो देखो गोपाल का अर्थम ने समझ लिया अब गिरिधर का अर्थम समझते है बच्चो ऐसा कहा जाता है कि वरिंदावन में एक बार बहुत ही तेज बारिश हुई थी और इतनी जादा बारिश हुई थी कि वहां के जो लोग हैं उनको बचाने के लिए श्री कृष्ण ने गोवर्धन नाम का एक परवत अपनी उंगली पर धारन कर लिया था ताकि एक अंब्रेला की तरह एक छत्री की तरह वे सबकी रक्षा की उन्होंने श्री कृष्ण ने तो तब से उनका एक नाम गिरिधारी या गिरधर पढ़ गया क्योंकि उन्होंने गि मेरे तो केवल गिरिधर गोपाल हैं और कोई नहीं है जाके सिर मोर मुकुट मेरो पती सोई मेरा कहती है कि जिसके सिर पर मोर का मुकुट है मेरा पती वही है यानि कि हम सब जानते हैं कि श्री कृष्ण मोर का मुकुट धारण किये रहते थे तो वे कहती है कि मोर का मुकुट केवल श्री कृष्ण है चाड़ दई कुल की कानी कहा करे कोई मीरा कहती है कि अब तो मैंने कुल की मर्यादा छोड़ दी कहा करे कोई कि अब कोई क्या कर सकता है संतन डिक बैठ बैठ लोक लाज खोई मीरा कहती है कि मैंने तो संतों के साथ बैठ बैठ कर लोक लाज खोदी है लोगों की शरम खोदी है, मुझे अब किसी से कोई फरक नहीं पड़ता, मुझे तो केवल और केवल भक्ती करनी है मेरा कहती है कि मैंने अपनी आंसों के जल से सींचा है, किसको प्रेम नाम की बेल को मैंने अपने आंसों से सींचा है बच्चो जब कोई भक्त भक्ती करता है परमात्मा के साथ तब उसे बहुत रोना आता है तो यह जो प्रेम की आंसू है यह जो भक्ती की आंसू है मीरा उनके बारे में बात कर रही है कि इन आंसों से उसने प्रेम की बेल को सींजा है और अब तो बेल फैल गई, आनंद फल होई मीरा कहती है कि अब तो ये जो मेरी भक्ती रूपी बेल है यह फैल गई है, यह बहुत अच्छी बड़ी हो गई है और इसमें फल लगा है कौनसा फल? आनंद रूपी फल लगा है यानि कि मुझे भक्ती करने से बहुत आनंद मिलता है मीरा यह कहना चाती है भगत देख राजी भाई, जगत देख रोई मीरा कहती है कि भक्तों को देखकर तो मैं राजी होती हूँ मेरा कहती है कि हे गिर्धर मैं आपकी दासी हूँ मैं आपकी सेविका हूँ आप मुझे इस दुनिया से अब तार दीजिए यानि कि मुझे अब मुक्त कर दीजिए इस दुनिया से वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा धन्यवाद